नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, FIDE विश्व शतरंज चैंपियनशिप में कल आठवां राउंड खेला गया और ये बहुत ही ज़्यादा निर्णायक मेरे ख्याल से इसका परिणाम जो भी आया है वो रहा है, क्योंकि इसका असर विश्व शतरंज चैंपियनशिप में चैंपियन कौन बनने वाला है इस बात पर निश्चित तौर पर पड़ेगा। तो इस गेम को जो है वो लोग याद ज़रूर रखने वाले हैं। तो डिंग लीरेन सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे। आपको याद है कि विश्राम के एक दिन पहले जब सातवां राउंड खेला गया तो डिंग अपनी जो बराबरी की स्थिति थी उसको खो बैठे थे, नेपोमिन्सी ने बढ़त बना ली थी। और चूंकि इस मैच में डिंग सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे, बहुत उम्मीदें थीं लोगों को उनसे, उन खुद कि शायद इस मैच में वो वापसी करेंगे। क्या उन्होंने वापसी की? वापसी तो बिल्कुल की। आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे डिंग। डिंग ने शुरुआत करी डी फोर से, D four, knight F six, C four, E six, knight C three. और यहाँ पर निमजों इंडियन ओपनिंग जो है खेली गई इस टूर्नामेंट में। आ, ओके, ई थ्री किया यहाँ पर, डेफिनेटली यहाँ पर queen C two, knight F three, F three, काफ़ी सारी लाइन्स हैं, बट यहाँ पर ई थ्री जो है उसका चुनाव किया यहाँ पर डिंग लीरेन ने। ओके, कैसल किया यहाँ पर नेपो ने, जो कि मेन लाइन है। और यहाँ पर डिंग खेलते हैं ए थ्री। यहाँ पे भी हम जानते हैं कि काफ़ी सारी लाइनें हैं जो मेन लाइन है, जैसे कि बिशप डी थ्री है, यहाँ पर नाइट जी टू है, क्वीन सी टू है, बिशप डी टू है, बट यहाँ पर डिंग चुनते हैं ए थ्री और इस ऊंट को सीधे सीधे चुनौती देते हैं कि भाई आप मारेंगे या वापस जाएंगे। ओके, जो मेन लाइन है बिशप इंटू सी थ्री वो नेपो ने फॉलो की, पी इंटू सी थ्री। और अब यहाँ पर नेपो खेलते हैं डी सिक्स। एक्चुअली में यहाँ पर सी फाइव अगर आप जाओगे तो हज़ार गेम के आसपास या डेढ़ हज़ार के आसपास गेम खेले गए हैं, जिसमें से करीब साढ़े छः सौ गेम पे सी फाइव खेला गया है। डायरेक्ट यहाँ पर सी फाइव खेला गया है, जो स्ट्राइक करते हैं सेंटर से, काफ़ी पॉपुलर है वो लाइन। या फिर आप क्वींस इंडियन जैसा एक सेटअप लेते हुए बी सिक्स करते हैं यहाँ पर, बट यहाँ पर नेपो जो है वो डी सिक्स करते हैं। ओके, नाइट ई टू खेला यहाँ पर डिंग ने, और अब यहाँ पर नेपो खेलते हैं finally C five, knight G three यहाँ पर खेलते हैं डिंग। और ये ना ये गेम काफ़ी कम खेला गया, मतलब सिर्फ डाटाबेस में सोलह गेम है। और अगर टॉप लेवल में आप बात करोगे तो एक प्लेयर है वागेनियन आर, उन्होंने ये गेम खेला दो हज़ार आठ में, उन्होंने एक मैच खेला है इस लाइन पे। तो ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नाइट सी सिक्स खेला नेपो ने। तो नाउ रुक ए टू, ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग मूव भी है, uh, ताकि आप सेकंड रैंक में रुक को जो है वो शुरुआत से लेकर के आते हैं।
और नाउ देखिए इन्होंने किया यहाँ पर B six, so E four, B A six आता है सी फोर पर प्रेशर डालते हुए। तो यहाँ पर डिंग ने खेला बिशप जी फाइव। अच्छा, आपको एक बात बता देता हूँ यहाँ पे कि जब यहाँ पर बी सिक्स किया गया, ये ऑलरेडी अपने आप में एक नॉवेल्टी है, मतलब इससे पहले ये पोजीशन कभी खेली नहीं गई है। Okay, now E four, B A six, bishop G five and then यहाँ पर नेपो ने जवाब दिया एच सिक्स खेल के। डिंग यहाँ पर खेलते हैं एच फोर। अब ये जो पोजीशन थी ये एकदम ही क्रिएटिव, और यहीं से आप देखें तो गेम जो है वो रफ्तार पकड़ना जो है वो शुरू होता है, उसका रंग बदलना जो है वो शुरू होता है। ओके, एच फोर, तो यहाँ पर मार दिया एच इंटू जी फाइव। अब आइडिया एक्चुअली में बेसिकली ये है कि एच इंटू जी फाइव के बाद प्रॉब्लम ये है कि आप नाइट को हटा नहीं सकते बिकॉज क्वीन एच फाइव आ रहा है, तो इसीलिए वो थ्रेट था कि आप नाइट जो है वो वापस मिलना ही मिलना है। तो यहाँ पर डिंग ने जी सिक्स किया, now G F six, queen F six, और uh, इस पोजीशन पे यहाँ पर डिंग लीरेन ने एक बेहतरीन पॉन सेक्रीफाइस दिया। उन्होंने खेला E five, D into E five, तो अब वो खेलते हैं यहाँ पर D five. Okay, knight E seven गए पीछे हटे नेपो, सो नाउ उन्होंने खेल दिया D six, knight F five. तो मतलब एक पास्ट पॉन हासिल कर ली उन्होंने एक पॉन सेक्रीफाइस करके यहाँ पर। और uh, आगे गेम कैसे बढ़ता है यहाँ पर देखते हैं। अगर आप पॉन स्ट्रक्चर वाइज जाओ तो आप देखो तो डिंग को तो ये मैच हार ही जाना चाहिए क्योंकि स्ट्रक्चर काफ़ी ख़राब लग रहा है यहाँ पर, लेकिन बिकॉज ऑफ वो पास्ट पॉन की वजह से जो उनको प्ले मिल रहा है, इवन किंग सेंटर पे होते हुए भी, और ये जो राजा कमज़ोर है यहाँ पर आप देख सकते हो, उसकी वजह से जो कंपनसेशन मिल रहा है, पोजीशन जो है बैलेंस यहाँ पर बनी हुई थी। नाइट ई फोर खेला, डी सिक्स के पॉन को डिफेंड किया नेपो ने यहाँ पर। तो यहाँ पर क्वीन डी एट खेलते हैं नेपोमिन्सी, और अब यहाँ पर क्वीन डी थ्री खेलते हैं डिंग लीरेन। और अब आप देखोगे कि आने वाले समय में ये रुक का भी इस्तेमाल होगा। अच्छा, ये क्वीन तो ऑलरेडी यहाँ पर जो है वो ठीक कर रहा है, और ये रुक और इस बिशप का भी जो है इस्तेमाल यहाँ पर डिंग करेंगे। ओके, गेम आगे बढ़ता है, किंग जी सेवन खेलते हैं। तो नाउ यहाँ पर जी फोर मूव खेलते हैं, यहाँ पर बेहतरीन चाल खेलते हैं डिंग, और इस घोड़े को पीछे हटने के लिए विवश करते हैं। लेकिन घोड़े को पीछे हटने से पहले जो है यहाँ पर नेपोमिन्सी एक इंटरमीडिएट मूव खेलते हैं बिशप बी सेवन, क्योंकि आप यहाँ पर आप G N to F five अगर मारोगे तो जी ई एफ फाइव के बाद आपको प्रॉब्लम है। यहाँ पर आप देख सकते हो bishop G two, F E four, bishop E four अगर आप आते हो यहाँ पर bishop E four, queen E four और क्वीन डी सिक्स के बाद ये ब्लैक बेटर हो चुका है ये पोजीशन। तो और यहाँ पर आप नाइट एच सिक्स वगैरह अगर हटते तो G five, knight F five और फिर एफ फोर करके जो पोजीशन आ रहा है ई एफ फोर, और ये दूसरा रुक जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा, ये वाइट को फेवर करेगा पोजीशन। तो इसीलिए यहाँ पर नेपो ने नाइट नहीं हटाया, पहले खेला बिशप बी सेवन। यहाँ पे जवाब दिया रुक एच थ्री खेल करके यहाँ पर, ताकि वो अनपिन कर दे नाइट को यहाँ पर डिंग ने। तो नाउ यहाँ पर उन्होंने खेला नाइट एच फोर, तो यहाँ पर खेला जी फाइव। तो अब ये वो पोजीशन था जहाँ पर रुक एच एट जिसको एनालिसिस में कहा गया कि ये सबसे अच्छा होता शायद खेलना, लेकिन यहाँ पर नेपो ने बिशप इंटू ई फोर इस नाइट को हटाने का प्लान किया और एनालिसिस के हिसाब से पता लगा कि यही जो है वो सबसे बड़ी गलती साबित हो गई यहाँ पर। Okay, bishop E four, queen E four, अभी नाइट जो है वो मर रहा है आपका। ओके, तो दो रास्ते हैं, नाइट एफ फाइव आया जाए, सपोर्ट लगाया जाए, तो यहाँ पर नाइट एफ फाइव आए और ना वो जो रुक ए टू पे रखा था वो रुक आ गया अभी डी टू पे और, और डी सिक्स के पॉन को उसने सपोर्ट कर दिया। अभी प्रॉब्लम ये है कि आप नाइट से नहीं मार सकते हो knight D six because of queen E five आ रहा है, तो डिंग का पोजीशन यहाँ पर जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो रहा था। और यहाँ पर अगर रुक एच एट खेला जाए तो ये जो कि खेला गया, सॉरी हाँ, अगर रुक बी एट खेला जाए यहाँ पर, उस क्वीन को अगर वहाँ से आप हटा लें क्योंकि प्रॉब्लम हो रहा है उस पर क्वीन के अटैक की वजह से, तो एफ फोर रुक एच एट अगर किया so queen E five check, F six किया अगर तो rook H eight, F E five, ये एक वेरिएशन है जो कि इस तरीके से जो है वाइट को फेवर करता। तो उन्होंने क्या खेला यहाँ पर, रुक डी टू पे उन्होंने खेला रुक एच एट, तो now rook H eight, queen H eight. और अब दोस्तों अगर आपको चांस दिया जाए तो आप पॉज करिए और सोचिए, यहाँ पर वाइट एक्चुअली एकदम ही जीत रहा है, जो चाल डिंग लीरेन मिस कर गए। तो अगर आपने ढूंढ लिया हो तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं डी सेवन खेला डिंग ने, बट यहाँ पर एक ब्रिलियंट मूव था रुक डी थ्री, और रुक डी थ्री के बाद एक्चुअली में रुक एच थ्री इतना डेंजरस आ रहा था कि उसको रोकना, जैसे for example queen D eight हट गए तो डी सेवन आ रहा है। अब प्रॉब्लम यह है कि क्वीन हटेगा अगर तो रुक इंटू वो मर रहा है, तो अगर मान लीजिए आपने सोचा चलो और क्वीन ई फाइव भी आ रहा है, उसके बाद रुक एच थ्री भी आ रहा है, तो अगर आप मान लीजिए पहले से किंग को हट जाएँ तो bishop G two, rook B eight, so now queen into E five, और ये पोजीशन जो है फिर से रुक एच थ्री आ रहा है, ये विनिंग है एक्चुअली वाइट के लिए। तो ये एकदम ही विनिंग हो सकता था इमीडिएटली रुक डी थ्री से, बट डिंग यहाँ पर जो है वो डी सेवन खेलते हैं, इज़ नॉट अ ब्लंडर, मतलब इसके बाद भी वो बेटर है। बट यहाँ पर queen E five, king H seven, queen H two check, ऐसे खेला उन्होंने, king G seven, queen E five, एक दो बार रिपीटेशन हुआ, king H two and then queen H C seven. और यहाँ पर नेपो एक ब्लंडर करते हैं, क्वीन एच फोर, और अभी क्वीन ई फोर का थ्रेट है। दोस्तों देखने में ये एक्चुअली में यहाँ पर मुझे भी थोड़ा सरप्राइज हुआ क्योंकि यहाँ पर डिंग के पास करीब 27 मिनट थे, और अगर वो एक्यूरेटली सोच लेते, जो कि वो सोच सकते हैं, इस लेवल के प्लेयर हैं वो, तो ये मैच यहीं पे ख़त्म हो रहा था। अब बहुत सारे लोग यही बोलते हैं, चैट पे भी बोल रहे थे कि क्वीन इंटू डी एट क्यों नहीं मारा, तो क्यों नहीं मारा और उनको क्या कन्फ्यूजन रहा होगा वो मैं आपको बताता हूँ। क्वीन ई फोर चेक आता है यहाँ पे, अगर आप बिशप ई टू रखते हो तो क्वीन एच वन और आपको रिपीट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर the good move है, मतलब जो ओनली मूव है किंग डी वन।
और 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 यहाँ पर क्वीन बी वन चेक आ रहा है तो ये यहाँ से रिपीट होगा, सॉरी क्वीन डी सॉरी ये भी एक और मूव है जो कि नहीं खेल सकते हैं। तो यहाँ पर खेलना पड़ेगा रुक ई टू यहाँ पर, then queen B one check, तो क्वीन डी टू। अभी डायरेक्ट क्वीन एफ वन मारेंगे तो क्वीन एफ सिक्स के बाद इमीडिएटली क्वीन बन रहा है, तो queen A two, king D three, queen check, rook C two यहाँ पर, सो क्वीन डी वन, इस तरीके से गेम चलेगा। Rook D two, queen B one, so यहाँ पर rook C two, then check, so king E four. और अगर यहाँ पर अभी क्वीन इंटू सी टू मारा सो बिशप डी थ्री, और इस तरीके से जो है ये मैच जो है वो हाथ से निकल जाएगा। बट अगर यहाँ पर एक और तरीका हो सकता है कि अगर मान लीजिए कि यहाँ पर ये मारने चले गए, यहाँ पर चेक के बाद समझ लीजिए रुक सी टू यहाँ पर किया, एंड then मान लीजिए कि यहाँ पर उन्होंने सोचा कि चलो मैं यहाँ पर ही मार लेते हैं, मान लीजिए मारने की कोशिश करते हैं, तो फिर क्या प्रॉब्लम है, चेक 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 चेक, और ये किंग सेफ हो जाएगा। तो एक्चुअली में ये विनिंग था डिंग के लिए, सत्ताईस मिनट घड़ी में था। हम जानते हैं कि इस, इस टूर्नामेंट में इंक्रीमेंट नहीं है साठ सालों तक, तो वो एक दबाव है जो पिछला मैच वो टाइम प्रेशर में हार गए, एक अच्छी पोजीशन। बट विश्व चैंपियनशिप में ये मौका चूकना मुझे लगता है कि शायद डिंग के लिए भारी पड़ सकता है, ये मौका चूकना, और ये विनिंग था तो ये, और ख़ासतौर पे ये जो मौका मिला था तो उन्होंने किंग डी वन खेला यहाँ पे, और after queen G five position equal हो गई फिर, लेकिन फिर उनको एक बार मौका मिला, यहाँ पर queen C two, king E seven, bishop G two आए, नाइट डी फोर यहाँ पर खेला, सॉरी नाइट डी फोर खेल सकते थे, उन्होंने बिशप ई फोर खेला, एंड नहीं सॉरी यहाँ पे उन्होंने खेला bishop G two E five खेला, एंड नाउ वाइट खेलता है bishop E four, knight H six, queen into A seven, knight G four. और यहाँ पर एक बार फिर से डिंग के पास मौका था, मौका ये था कि वो क्वीन बिशप सी सिक्स खेल के जो है अपने स्पॉन पे कंटिन्यू जो है प्रेशर उसको बचाए रख सकते थे, लेकिन आ, उन्होंने यहाँ पे भी एक बार मिस किया और उन्होंने बिशप एफ थ्री खेला, after knight F two, rook F two. ये बहुत ही कमाल का कमबैक किया नेपो ने। वो उन्होंने चेक किया कि कैसे वो नाइट सेक्रीफाइस करके जो है पोजीशन को इक्वल कर सकते हैं। ई फोर यहाँ पर किया, पहले तो बिशप यहाँ पर उन्होंने खेला rook E two, so F five, queen into B six, तो रुक इंटू डी सेवन। और एक्चुअली में यहाँ पर ये पोजीशन इक्वल क्यों है वो आपको बताता हूँ। यहाँ पर इक्वल होने का रीज़न ये है कि ये क्वीन थोड़ा आउटसाइडेड है और इनके बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं है फिलहाल, और ये तीन पॉन काफ़ी डेंजरस हो चुके हैं। तो आगे क्या हुआ, क्वीन बी एट गए, सो क्वीन डी सिक्स, अभी क्वीन डी थ्री अंदर आ रहा था तो क्वीन डी सिक्स एक्सचेंज किया, रुक डी सिक्स, यहाँ पर बिशप इंटू ई फोर मार दिया डिंग ने, pawn into E four, rook into E four, king F six, तो रुक ई एट, और यहाँ पर दोनों खिलाड़ी ड्रॉ पर सहमत हो गए। बट दो से तीन ऐसे मौके आए जहाँ पर डिंग लीरेन जो है वो जीतने की तरफ बढ़ सकते थे, लेकिन लगातार उन्हों वो विनिंग जो चांसेस थे वो चूँकि, जबकि गेम बहुत अच्छा खेला था, ओपनिंग बहुत अच्छी खेली थी, लेकिन आप कह सकते हो कि विन जिस तरीके से करना था वो नहीं कर पाए। पहला मौका था जब ये रुक डी थ्री ढूंढना था, ये उनसे चूक हुई। और उसके बाद दूसरा मौका जो है हमने देखा था क्वीन एच फोर जब आया था तो वो किंग डी वन चले गए। यहाँ पर अगर वो क्वीन से एफ सॉरी यहाँ पर सॉरी जब किंग डी वन गए थे यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर वो क्वीन इंटू यहाँ पर मार देते तो ये शायद विनिंग हो सकता था। तो ये ये एक मिस किया उन्होंने मौका। और लास्ट में जब उनके पास एक बिशप यहाँ पर उनके पास बिशप सी सिक्स का एक मौका था, इस इस पॉन को जो जिस पॉन के लिए सारी लड़ाई लड़ी गई है उसको बचाने का, वो जो वो उन्होंने मिस किया। तो उसके बाद नेपो ने जो है बेहतरीन कमबैक किया नाइट एफ टू, और इस तरीके से जो है वो नाइट सेक्रीफाइस करके फाइनली जो है उन्होंने मैच बचा लिया, ड्रॉ करा लिया। तो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि नेपो ने जहां अपना एक रीजनेबल डिफेंस दिखाया और कोशिश की, लेकिन यहाँ पर डिंग ने पूरा मौका दिया उनको, वरना ये स्कोर चार चार भी हो सकता था। फिलहाल अभी स्कोर जो मैच ड्रॉ रहा है तो स्कोर अब साढ़े चार साढ़े तीन से जो है यहाँ पर नेपोमिन्सी के फेवर में है। और अब चूंकि छः राउंड सिर्फ बाकी हैं, एक भी अगर डिसिसिव विन नेपो के पक्ष में आया तो डिंग के हाथ से विश्व चैंपियनशिप जो है वो ऑलमोस्ट चली जाएगी। और यस, यहाँ पर डिंग अगर जीत जाएं तो अभी भी वो जो है मुकाबले को बराबरी पे ला सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और देखते हैं कि आने वाले मुकाबलों में जो है कौन किस पर जो है वो भारी पड़ेगा। अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद दोस्तों।